हेलो, केम छो, केरो आले, कस्से काय, and you all welcome in Sharma fantasy group. नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? स्वागत करता हूँ SHARMA FANTASY GROUP में। आज मैंने इंट्रोडक्शन कुछ डिफरेंट तरीका से देना चाहा, मे भी आप लोगों को पसंद आया होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मैं पर डे इस तरह से आप लोगों का इंट्रोडक्शन करूँगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चेन्नई और आरसीबी के मैच के बारे में। उससे पहले मैं आप लोगों को अपना रिजल्ट दिखा देता हूं कि कल के मैच में हम लोगों का टीम कैसा गया, विन कितना हुआ, हम लोगों ने कितना इन्वेस्ट किया था। मैं अपना दिखाऊं तो कल मैंने टोटल 35,000 इन्वेस्ट किया था, जिसमें मैंने 50,000 विन किया, that means 15,000 का प्रॉफिट हुआ। और मैंने आप लोगों से कल कहा, कहा था वीडियो में कि आप लोग 70 टू 80% अपना बजट का इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि कल, कल का मैच बहुत अच्छा जाने वाला था, मुझे लगा ही था और अच्छा गया भी, और आप लोगों का भी अच्छा गया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ, मैं आशा करता हूँ। लेकिन जो आज का मैच है यह हाई रिस्की मैच है और आपको बहुत ही क्रेडिट प्रॉब्लम होगा। यदि आप dream11 पर खेलते हो तो, तो बहुत ज़्यादा होगा। इसलिए आज के मैच में आपको ओनली 30 टू 40% इन्वेस्ट कीजिएगा, उससे भी कम कर दीजिए, 20 टू 30% इन्वेस्ट कीजिएगा। नहीं तो आप मेनली ग्रैंड लीग खेलें। ग्रैंड लीग में क्या होता है कि आप कोई भी बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप कर सकते हो। और यदि आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, यदि आप टीम बना रहे हैं अब आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो कहीं पे, तो ज़रूरी होता है कि उस चीज़ के बारे में जानें। सेम उसी प्रकार आपको ज़रूरी होना चाहिए कि क्या पिच रिपोर्ट है, क्या ग्राउंड नेम है, क्या प्लेयर्स का रिकॉर्ड है आपस में, क्या दोनों टीमों का रिकॉर्ड है आपस में, कौन सा टीम इस ग्राउंड पे कितना रन मारी है, कितना बार लॉस किए हैं, कितना बार विन हुआ है। ये सब टीम, ये सब चीज़ आपको जानना ज़रूरी होता होना चाहिए यदि आप पैसा इन्वेस्ट करें। और ये सब चीज़ आप कैसे जानेंगे, वीडियो को पूरा देख के ही जानेंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। वीडियो में आपके लिए दो गिव अवे का मैंने क्वेश्चन भी रखा है, आप लोग उसका उत्तर दीजिए और प्राइज जीतिए। और साथ ही साथ अभी तक आप लोग टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं दोस्तों, तो आप लोग क्या कर रहे हो, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से जाइए और टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। दोस्तों मैं टेलीग्राम पे टॉस से पहले जो पिच रिपोर्ट आता हूँ सबसे पहले तो मैं वो शेयर करता हूँ। साथ ही साथ मैं आपको फिर से अपडेट करता हूँ कि आपको कितना बजट आज के मैच में रखना है, किन बड़े खिलाड़ियों को आप ड्रॉप कर सकते हो। और साथ ही साथ टॉस के बाद जो भी अपडेट होने के बाद जो मैं टीम बनाता हूँ, चाहे स्मॉल लीग का टीम बनाता हूँ, चाहे मैं ग्रैंड लीग का टीम बनाता हूँ, दोनों आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। तो दोस्तों जाइए और जल्द से जल्द टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। माफ़ी चाहता हूँ आपका मैंने 3 मिनट ले लिया। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको चेन्नई और आरसीबी का जो मैच है आपको डीवाई पाटिल स्टेडियम में दिखेगा शाम के 7:30 बजे 12 अप्रैल को, लेकिन आपको 7 बजे रेडी रहना है।
पिच रिपोर्ट का बात करें तो दोस्तों यह मैच उसी पिच पर होगा, सेम पिच पर होगा जो आपको चेन्नई और हैदराबाद के बीच जो पिच का यूज हुआ था उसी पिच पे है। और वो दो वो जो मैच हुआ था वो लो स्कोरिंग मैच हुआ था। लेकिन सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि वो डे गेम था और ये नाइट गेम है, और नाइट गेम में ड्यू का काफ़ी फैक्ट फैक्टर आ जाता है। इसलिए आप जब टीम बनाइएगा तो ये बात का ख्याल रखिएगा और साथ ही साथ पिच रिपोर्ट का ख्याल रखिएगा, जो टच से पहले पिच रिपोर्ट आता है। अब बात करते हैं सीएसके और आरसीबी का क्या रिकॉर्ड रहा है डीवाई पाटिल स्टेडियम का। सबसे पहले हम लोग सीएसके का देख लेते हैं। सीएसके ने इस ग्राउंड पे पाँच मैच खेले हैं, तीन मैच विन किए और दो मैच लॉस किए हैं। हाईएस्ट स्कोर रहा है 168 और लोएस्ट रहा है 142। आरसीबी का इस ग्राउंड पे चार मैच खेले, दो विन किए, दो लॉस किए। हाईएस्ट स्कोर रहा है दो टू हंड्रेड फाइव। इसी साल दो पंजाब के खिलाफ मारे थे लेकिन लॉस कर गया था आरसीबी। लोएस्ट टोटल 149। अब बात करते हैं गिव अवे के फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन है maximum four by a player. आज के मैच में आपको क्या लगता है किस खिलाड़ी के द्वारा मैक्सिमम चौका लगेगा? आपको जो भी लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में उसे ज़रूर लिखें। दोस्तों अब बात करेंगे सीएसके और आरसीबी के स्टैटिक्स के बारे में। पहले हम लोग सीएसके का देख लेते हैं आरसीबी के खिलाफ क्या रिकॉर्ड रहा है। हाईएस्ट टोटल सीएसके ने 208 मारा था आरसीबी के खिलाफ और लोएस्ट 82। सीएसके ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए आठ टाइम्स मैच जीते हैं और सेकेंड बैटिंग करते हुए दस बार। सीएसके का फर्स्ट बैटिंग टोटल रहा है 205 और लोएस्ट बैटिंग फर्स्ट रहा है 132। हाईएस्ट बैटिंग सेकेंड रहा है सीएसके का 208 रन, लोएस्ट बैटिंग सेकेंड रहा है ओनली 82 रन। अब आरसीबी का देख लेते हैं सीएसके के सामने क्या रिकॉर्ड रहा है। हाईएस्ट टोटल रहा है 205 रन, लोएस्ट टोटल रहा है 70 रन। आरसीबी ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए फाइव फाइव टाइम्स विन किए हैं और सेकेंड बैटिंग करते हुए फोर टाइम्स विन किए। आरसीबी का हाईएस्ट बैटिंग फर्स्ट टोटल रहा है 205 और लोएस्ट बैटिंग फर्स्ट टोटल रहा है 70। हाईएस्ट बैटिंग सेकेंड टोटल रहा है 165 और लोएस्ट बैटिंग सेकेंड रहा है ओनली 87 रन। अब देखेंगे दोनों टीमों का अभी तक 28 हेड टू हेड मैच हुए हैं, बट उसमें आप देख सकते हो कितना बड़ा डिफरेंस है। बेंगलोर ने वन सिर्फ और सिर्फ नाइन विन किए और सीएसके ने 18 विन किए हैं। हाईएस्ट स्कोर बेंगलोर का रहा है 205 और चेन्नई का रहा है 208, लोएस्ट रहा है 70 और चेन्नई का रहा है 82।
तो अब आप लोग जब टीम बनाइएगा तो मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि आप सीएसके को फेवरेट रख के बनाइएगा, क्योंकि इस साल सीएसके का टीम काफ़ी कमज़ोर है और वहीं आरसीबी का टीम देखें तो काफ़ी मजबूत है। और आज के मैच में एक प्लेइंग इलेवन में बहुत बड़ा चेंज होने वाला है, जो आपको नीचे वीडियो में मालूम चलेगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। पिछले तीन साल दोनों टीमों ने क्या किया है उसके बारे में देखते हैं। 2021 में चेन्नई ने फर्स्ट मैच विन किया 69 से और सेकेंड मैच भी विन किया छः विकेट से। बट 2020 में आरसीबी ने फर्स्ट मैच विन किया सैंतीस रनों से और सीएसके ने सेकेंड मैच विन किया आठ विकेट से। 2019 में सीएसके ने फर्स्ट मैच विन किया सात विकेट से और आरसीबी ने सेकेंड मैच विन किया मात्र एक रन से। अब बात करते हैं other interesting status involving current player from CSK versus RCB. यहाँ से आपको कॉपी पेन हाथ रखना है और आपको नोट करते जाना है कि किन खिलाड़ी को आपको ड्रॉप करना है और किन खिलाड़ी को आपको टीम में रखना है। फर्स्ट मैं धोनी के बारे में बात करता हूँ, क्योंकि most runs versus RCB M S Dhoni eight thirty six in only twenty nine inning. Dhoni को आपको कब टीम में रखना है? यदि सीएसके फर्स्ट बैटिंग करता है तो आप धोनी के साथ जा सकते हो। और बता दूं, यदि सीएसके फर्स्ट बैटिंग करता है और आप जीएल खेल रहे हो और आप जीएल में सीएसके का जो टॉप थ्री है उसको आप यदि ड्रॉप कर रहे हैं तो वैसी स्थिति में आप धोनी को कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। अब बात करते हैं most sixes versus RCB, again M S Dhoni forty six six in twenty nine inning. Highest score versus RCB M S Dhoni eighty four not out out of forty eight ball in two thousand nineteen IPL. Most wicket versus RCB Ravindra Jadeja twenty three wicket in twenty eight match. Best bowling figure versus RCB again Ravindra Jadeja three for thirteen in four over two thousand eleven IPL. इसमें तीन विकेट में जडेजा ने एक विकेट एबीडी का लिया था, एक विकेट विराट कोहली का लिया था और एक विकेट मैक्सवेल के लिया था। That means RCB का तीनों पिलर पिलर को आउट कर दिया था और मैच वहीं पे ख़त्म हो गया था। और इस मैच में भी ऐसा हो सकता है, लेकिन इस मैच में आपको एबीडी नहीं दिखेंगे। एबीडी के जगह पे अभी फाफ दिख जाएंगे और इधर से आप दिनेश कार्तिक को ले सकते हो, क्योंकि जिस तरह एबीडी फिनिश करते थे उस तरह से अभी आरसीबी के लिए दिनेश कार्तिक फिनिश कर रहे हैं। अब बात करते हैं other interesting statistics involving current player from RCB और सीएसके। अब हम लोग आरसीबी का प्लेयर्स का रिकॉर्ड देखेंगे जो सीएसके के अगेंस्ट है। विराट कोहली, आप स्मॉल लीग खेलो या ग्रैंड लीग खेलो, दोनों में इंपॉर्टेंट है, दोनों में आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो।
Four nine four forty nine forty eight run in only twenty seven inning. Most sixes versus CSK Virat Kohli thirty six six in twenty seven inning. Highest score versus CSK Maxwell 95 और 43 ball in 2014 IPL. ये काफ़ी पहले का है, लेकिन रिकॉर्ड तो रिकॉर्ड होता है, एक बार नोट हो गया हिस्ट्री में तो नोट रह जाता है। Most wicket versus CSK Harshal Patel ten wicket in seven match. Best bowling versus CSK Harshal Patel three wicket for fifty one run in four over. और इसी मैच में हर्षल पटेल ने एक ओवर में सैंतीस रन भी दिया था। क्या रिकॉर्ड है। लेकिन आपको अब बहुत इंपॉर्टेंट प्लेइंग इलेवन में ले चलते हैं, जहां आपको बहुत बड़ा बड़ा चेंज दिखेगा। स्टार्टिंग आरसीबी से करते हैं। आरसीबी में आपको ओपनिंग फाफ डु प्लेसिस और अनुज रावत दिखेंगे, साथ ही साथ विराट कोहली फर्स्ट राउंड पे आएंगे, फिर मैक्सवेल, शहबाज अहमद, रदरफोर्ड, दिनेश कार्तिक, हर्षल पटेल, वरुंदु हसरंगा, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप। अब बताता हूँ आरसीबी के टीम में क्या चेंज होने वाले हैं, जो अभी न्यूज आया है। मैंने यहाँ पे एडिट नहीं किया है, बट अभी न्यूज आया है, वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट कन्फर्म है। फर्स्ट चेंज आपको यहाँ रदरफोर्ड के जगह पर आपको हैजलवुड दिखेंगे, जिनका खेलना लगभग तय है। और सेकेंड सबसे बड़ा चेंज जो आरसीबी नहीं चाहते हुए भी उसे करना पड़ रहा है, वो है हर्षल पटेल। हर्षल पटेल कोरोना पॉजिटिव हुए हैं, अभी वो टीम से आउट हो गए हैं, क्वारंटाइन में चले गए हैं, इसका भी रिपोर्ट नहीं आया है, बट ये रिपोर्ट आया है कि हर्षल पटेल कोरोना पॉजिटिव है। और यदि कोरोना पॉजिटिव है तो IPL का नियम है कि उन्हें जब तक वो निगेटिव नहीं आ जाते तब तक उन्हें क्वारंटाइन में रहना होगा, और साथ ही साथ निगेटिव आने के बाद भी तीन मैच कम से कम और वो क्वारंटाइन रहेंगे। देखते हैं जो भी रिपोर्ट आएगा मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, इसलिए टेलीग्राम से आप लोग ज़रूर के ज़रूर जुड़ जाएं। सीएसके का बात करें तो ओपनिंग में आपको गायकवाड़ दिख जाएंगे उथप्पा के साथ, फिर फर्स्ट राउंड पे मोइन अली, रायडू, जडेजा, शिवम दुबे, धोनी, ब्रावो, मनीष तिलारक्षणे नहीं खेलेंगे कल, इनके जगह फिर से प्रेटोरियस आ जाएंगे, क्रिस जॉर्डन और मुकेश चौधरी। विन प्रेडिक्शन का बात करें दोस्तों तो मैंने दोनों को फिफ्टी फिफ्टी दे रखा है। क्यों दे रखा है मैंने ऊपर बताया था, मैं फिर से बताता हूँ। आरसीबी का टीम काफ़ी मजबूत है, जी हाँ मजबूत है इस साल IPL में, और सीएसके का आरसीबी से डाउन है, टीम इस बार कमज़ोर है क्योंकि इनके सीएसके का सबसे बड़ा खिलाड़ी दीपक चहर नहीं है इस बार। लेकिन आरसीबी का टीम मजबूत है, लेकिन सीएसके के खिलाफ आरसीबी का बहुत ही ख़राब रिकॉर्ड है, इसलिए मैंने फिफ्टी फिफ्टी दे रखा है। आरसीबी मजबूत है तब भी।
जो आपको टीम बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। गिव अवे का सेकेंड क्वेश्चन है, who should win the prize for super striker of the match. जो मैच ख़त्म होने होने के बाद जो प्राइज मिलता है super striker of the match, आपको क्या लगता है किस खिलाड़ी को मिलेगा? आपको जो भी लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में आप उसे लिखें। अब बात करेंगे की बैटल्स। आज के मैच में आपको किस किस खिलाड़ी के बीच में आपको फाइटिंग, फाइटिंग वो फाइटिंग मारपीट वाला फाइटिंग नहीं, लेकिन बैट और बॉल का जो फाइट देखने को मिलेगा। फर्स्ट है hashtag Faf du Plessis versus Jordan. Faf du Plessis opening में आएंगे, जॉर्डन भी ओपनर बॉलर है। Second hashtag Virat Kohli versus Bravo, hashtag Maxwell versus Jadeja, hashtag Gaikwad versus Siraj. Gaikwad opening करते हुए आएंगे और गायकवाड़ काफ़ी घटिया फॉर्म में चल रहे हैं। घटिया कहने का वो नहीं हो मतलब नहीं है, लेकिन अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। और सिराज स्टार्टिंग में बॉल कराते हैं और स्विंग कराते हैं, तो मे बी गायकवाड़ चौका भी मार सकता है और आउट भी हो सकता है स्लिप में, जैसे अभी तक जो चल रहा है गायकवाड़ का। मोइन अली वर्सेस हसरंगा, ये मेरा फेवरेट फाइट होगा। मोइन अली फर्स्ट राउंड पे बैटिंग करने आते हैं, that means middle order middle order में आते हैं, और हसरंगा पावर प्ले के बाद बॉलिंग कराते हैं। मोइन अली सिक्स सीटर बैट्समैन है और हसरंगा विकेट टेकर बॉलर है, तो दोनों का फाइट देखने में बहुत ही मज़ा आएगा। मैंने एक ड्रीम इलेवन का टीम बनाया आप लोगों के लिए, ये देख के आप लोग अपना भी टीम बना सकते हो। ये जस्ट आपको हेल्प करेगा। जो भी टॉस के बाद जो भी टीम होगा मैं टेलीग्राम पे अपडेट करूँगा, इसलिए टेलीग्राम पे आप लोग आ जाएं। मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने कार्तिक को रखा है, बैट्समैन में मैंने उथप्पा को रखा है, विराट कोहली को रखा है और फाफ को रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने जडेजा को रखा है, पिटोरियस को रखा है, मोइन अली को रखा है और हसरंगा को रखा है। बॉलर्स में मैंने हैजलवुड को रखा है, हर्षल पटेल को रखा है और आकाशदीप को रखा है। यहाँ पे जो जो चेंज होगा, जैसे हर्षल पटेल नहीं खेलेंगे तो हर्षल पटेल के जगह पे जो खेलेगा उस बॉलर को आप यहाँ पे पिक कर सकते हो। और आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन भी चेंज कर सकते हो। मैंने कैप्टन फाफ को दिया है क्योंकि फाफ का काफ़ी अच्छा, काफ़ी पहले चेन्नई से खेलते थे और अब चेन्नई के खिलाफ खेलेंगे, तो नेट्स में जडेजा, मोइन अली ये सबको तो फाफ खेले ही होंगे, तो उम्मीद है अच्छा करेंगे। और अभी आरसीबी का बेस्ट बैट्समैन भी है। और वहीं मैंने जडेजा को वाइस कैप्टन इसलिए दिया क्योंकि जडेजा बॉल और बैट दोनों से पॉइंट दे सकते हैं आपको, और जडेजा का ऐसे भी आरसीबी के खिलाफ काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। मैंने यहाँ मैक्सवेल को ड्रॉप किया है, एक मैंने बिग प्लेयर को ड्रॉप किया है। आप उन्हें अपने टीम में रख सकते हो। मेरे को क्रेडिट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम था इसलिए मैंने ड्रॉप किया है। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर करें जिनको टीम बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम होता है, जो अभी लॉस कर रहे हैं, विन नहीं कर पा रहे हैं, तो अभी IPL का काफ़ी मैच बाकी है, उन्हें वीडियो शेयर करें, वो भी विन करें, मैं चाहता हूँ। फिर मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप विनिंग कीप विनिंग।